Hello dear students, Allahabad high court answer key कब तक आएगी, रिज़ल्ट आपको कब तक मिलेगा और टाइपिंग टेस्ट आपका कब तक होगा, तीनों बातें हम जानेंगे। शुरू करते हैं video को बिना देरी के। एसएससी सीएचएसएल वाले बच्चे जितने भी हैं, एक बार प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कर लें चैनल की। सब्जेक्ट की टॉपिक वाइज वीडियोस बनी हुई हैं और मैथ्स में मॉक टेस्ट भी कराए गए हैं, तो एक बार ज़रूर देख लें। ये आपके सामने थंबनेल है, steno group C group D की कट ऑफ के बारे में बताया गया है कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या जाएगी। तो आपको राइट टॉप पर यहाँ पर शो हो रहा होगा लिंक, ये video देख सकते हैं, कट ऑफ के बारे में आपको सही जानकारी मिल जाएगी। देखिए, ये आपको सारी चीज़ें मिलेंगी तो मिलेंगी कहाँ पर, एनटीए की वेबसाइट पर, जहाँ आपको ये लिंक दिख रहा होगा recruitment dot N T A dot N I C dot in. Official website है ये एनटीए की, जहाँ पर आपको एडमिट कार्ड्स मिले थे वहीं पर आपको आंसर की मिलेगी, रिजल्ट मिलेगा और टाइपिंग टेस्ट की डेट मिलेगी। सीक्वेंस क्या था एग्ज़ाम होने का, ड्राइवर का पहले हुआ, उसके बाद स्टेनो का हुआ, उसके बाद ग्रुप डी का हुआ, उसके बाद सी का हुआ है। ये सीक्वेंस था आपका एग्ज़ाम कंप्लीट होने का। और इसी सीक्वेंस में आपको आंसर की भी प्रोवाइड कराई जाएगी। दो दिन के अंदर आपको सारी आंसर की मिलेंगी, ऐसा नहीं है अलग अलग दिन चार पाँच दिन में आंसर की ही आती रहे, ऐसा नहीं है। और ये मिलेंगी कब आंसर की आपको, आफ्टर सेवेंथ ऑफ जनवरी, सात जनवरी के बाद दस जनवरी के आसपास आपको आंसर की प्रोवाइड कराई जाएंगी, यानी कि सेकंड वीक ऑफ जनवरी में। उसके बाद बात करते हैं रिज़ल्ट की। तो आंसर की मिलने के बाद आपको पाँच दिन में आपको रिज़ल्ट भी प्रोवाइड करा दिया जाएगा, क्योंकि ये आंसर की में डिले इसीलिए हो रहा है कि आपको रिज़ल्ट और आंसर की के टाइम में ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। तो सत्रह जनवरी तक आपको रिज़ल्ट प्रोवाइड करा दिया जाएगा 2023। उसके बाद बात आती है जो टाइपिंग टेस्ट होना है। अब देखिए इसका सेंटर कहाँ बनेगा ये निर्भर करेगा आयोग पर, हो सकता है इलाहाबाद ही बुलाया जाए, मैक्सिमम चांसेस यही हैं। टाइपिंग टेस्ट आपका 10 फरवरी तक आपकी टाइपिंग टेस्ट भी हो जाएगा। उम्मीद है जो डेट्स मैं दे रहा हूँ सब काम इनके अंदर ही हो जाएगा। बोला तो ये गया था कि जनवरी में ही आपकी टाइपिंग कंप्लीट हो जाएगी, लेकिन लेकिन ऐसा पॉसिबल होना बहुत मुश्किल है। लेकिन हाँ, फरवरी फर्स्ट वीक ख़त्म होते होते आपको टाइपिंग भी कंप्लीट करा दी जाएगी। यही थी सारी डिटेल। बाकी कोई भी अपडेट आएगी जिस तरीके से आपको बताया जाएगा। चैनल के साथ ज़रूर बने रहिए, ध्यान रखें अपना। बाय।